बिना किसी डीसी मोटर के rotating stand बनाना बहुत ही आसान है, बस आप वीडियो को complete वॉच कीजिए। तो यहाँ पर मैं एक पीवीसी पाइप का पीस लेने वाला हूँ। इस पीवीसी पाइप का 110 mm डायमीटर है। अभी मैंने इस पीवीसी पाइप के दोनों साइड पर पेंसिल से मार्क करके इसे कट कर लूँगा। कट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो 3.5 सेंटीमीटर इस पीवीसी पाइप का मैंने एक पीस ले लिया है। अभी आपके पास दो ऑप्शंस है। अगर आपके पास पीवीसी पाइप का शीट है तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ अगर आपके पास सीडी डिस्क अवेलेबल है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैं सीडी डिस्क का यूज़ करने वाला हूँ, वो बहुत ही आसान होगा। तो इस सीडी डिस्क पर हमें एक मोटर को कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैंने जैसे आपको बताया था DC Gear Motor का यूज़ नहीं करने वाला हूँ, यहाँ पर मैं सिंक्रोनाइज मोटर का यूज़ करने वाला हूँ। ये भी आपको मार्केट में आसानी से नाइन्टी टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में मिल जाएगी और जो DC Gear Motor होती है वो इससे भी महंगी आती है, तो इससे अच्छा तो इस मोटर का यूज़ करना ही एक बेटर ऑप्शन है। ये मोटर डायरेक्ट 220 वोल्ट पर चलती है और इसको किसी भी स्पीड कंट्रोलर की कोई ज़रूरत नहीं होती है, तो इसीलिए आप भी इसी मोटर का यूज़ कीजिए। तो इस मोटर का इस डिस्क पर मार्क करके इस मोटर को हम फिक्स करने वाले हैं। फिक्स करने के लिए यहाँ पर मैं स्क्रू और नट का यूज़ करने वाला हूँ। तो इसे फिक्स करने के बाद इस पीवीसी पाइप पर आप देख सकते हो बहुत ही आसानी से ये डिस्क बैठ रही है और कोइंसिडेंसली ये जो सीडी डिस्क है इसकी साइज और इस पीवीसी पाइप का साइज दोनों एक साथ सिंक हो चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, इस पीवीसी पाइप पर हमें एक स्विच भी लगाना होगा। तो स्विच के लिए हम यहाँ पर कटिंग कर लेते हैं। मैं इस प्रकार का एसपीएसटी स्विच यूज करने वाला हूँ क्योंकि ये 220 वोल्ट पर चलता है। इससे छोटा वाला स्विच का यूज मत कीजिए, वो खराब हो जाएगा जल्दी से और इससे बड़ा यूज भी नहीं कर सकते, तो आप इसी स्विच का यूज कीजिए। कटिंग करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो स्विच बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पर बैठ रहा है। अभी इस स्विच के साइड में हम एक और होल करेंगे इसको सप्लाई देने के लिए जो हम वायर कनेक्ट करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो कि मैं इस केबल का यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। आप चाहे तो किसी सिंपल वायर का भी यूज़ कर सकते हो, बट डायरेक्टली हमें 220 वोल्ट से कनेक्ट करना है तो आप अच्छे वाले वायर का यूज़ कर सकते हो। तो इस वायर के एक वायर को हम मोटर के डायरेक्टली एक वायर से कनेक्ट करेंगे। इस मोटर में कोई भी पोलैरिटी नहीं होती, ये एसी मोटर है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस पर लिखा हुआ भी है ये 220 वोल्ट पर ही चलती है। अभी हमारे बचे हैं दो वायर, एक सप्लाई की रेड वायर और मोटर की एक वायर। हमें इन्हें इस स्विच के थ्रू कनेक्ट करना है। तो ये जो सप्लाई की वायर है इसे स्विच के ऊपर वाले पिन पर कनेक्ट करना है और जो मोटर की दूसरी वाली वायर है इसे हम स्विच के नीचे वाले पिन पर कनेक्ट करेंगे। तो आप देख सकते हो कि कनेक्शन बहुत ही ईजी है, फिर भी मैंने इसका कनेक्शन डायग्राम दे दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अभी हमने जो सप्लाई वायर को यहाँ पर यूज़ किया है वो खींचने से बाहर ना निकले या फिर कनेक्शन ना टूटे, इसीलिए मैं यहाँ पर इंसुलेशन टेप लगाकर इसे फिक्स कर दूंगा।
अभी हम इस सीडी डिस्क को और पीवीसी पाइप को एक साथ ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ पर मैं फेविक्विक से इन्हें फिक्स कर दूंगा। फेविक्विक से फिक्स करने के बाद नीचे साइड पर भी हम एक डिस्क को लगा लेते हैं, दोनों साइड से अच्छे से कवर करेंगे। अभी आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छी तरह से कवर हो चुके हैं दोनों साइड से। ये है मोटर की शाफ्ट। तो यहाँ पर मैं जो यूज एंड थ्रो पेन होता है प्लास्टिक का, इसका जो कैप होता है उसका मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। इसकी शाफ्ट थोड़ी बड़ी है, इसके लिए मैं इस कैप के छोटे से पीस को इसके अंदर डालूंगा और उसके बाद मैं यहाँ पर एक वुडन पीस का यूज़ करने वाला हूँ। आप चाहे तो एमडीएफ बोर्ड का भी यूज़ कर सकते हो या फिर पीवीसी शीट का भी यूज़ कर सकते हो। इस वुडन पीस को मैंने कुछ इस प्रकार से कट किया है और बीच में एक होल भी बना लिया है और इस शाफ्ट में हम इस वुडन पीस को अच्छे से फिक्स करेंगे। तो इसे फिक्स करने के बाद फाइनली हम इसके ऊपर भी एक सीडी डिस्क को लगा लेते हैं। आप चाहे तो पीवीसी शीट का भी यूज़ कर सकते हो। तो इसे लगाने के बाद फेविक्विक से इसे भी फिक्स करेंगे। तो फाइनली हमारा rotating display stand बनकर रेडी हो चुका है। अभी मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे तरह से वर्क कर रहा है ये rotating display stand. आप अपने हिसाब से इसका यूज़ कर सकते हो, जिसका जितना इसका साइज़ होगा उस हिसाब से आप इस पर किसी भी डिवाइस को, प्रोडक्ट को यहाँ पर रख कर आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो ये rotating display stand आपको कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए मुझे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले। जल्दी से हमें हंड्रेड के सब्सक्राइबर तक पहुँचना है, तो ज़रूर आप इस चैनल को हेल्प करोगे। चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।